आज हम आपको आदि कैलाश यात्रा के बारे में विस्तार से बताएंगे, लेकिन उससे पहले हमारी अपील अवश्य सुन लें। आपने अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं। आदि कैलाश को शिव कैलाश, छोटा कैलाश, बाबा कैलाश और जोंगलिंगकोंग पीक के नाम से भी जाना जाता है। आदि कैलाश भारत के राज्य उत्तराखंड, जिला पिथौरागढ़, Himalaya पर्वत श्रृंखला में स्थित है। आदि कैलाश को तिब्बत में स्थित कैलाश पर्वत यानी कैलाश मानसरोवर की प्रतिकृति कहा जाता है। चूँकि चीन से चल रहे विवाद के कारण कैलाश मानसरोवर की यात्रा बंद है, तो आप आदि कैलाश की यात्रा भी कर सकते हैं। आदि कैलाश भारत तिब्बत सीमा के निकट भारतीय क्षेत्र के उत्तराखंड राज्य में स्थित है। आदि कैलाश की ऊंचाई समुद्र तल से लगभग 5,945 मीटर है। तिब्बत में स्थित कैलाश की भांति यह भी एक सरोवर है। सरोवर के किनारे भगवान शिव और माता पार्वती का मंदिर स्थित है। पहले आदि कैलाश की यात्रा लगभग 12 से 14 दिनों में पूरी होती थी, जिसे पैदल या घोड़े द्वारा किया जाता था, लेकिन अब वाहन से यह यात्रा की जाएगी। पूरी यात्रा का इंतजाम कुमाऊं मंडल विकास निगम की ओर से किया गया है। अब यात्रा 8 दिन में पूरी हो जाएगी। तो आइए जानते हैं कि कैसे यह यात्रा की जाती है। सबसे पहले आपको यात्रा के लिए बुकिंग करानी होगी। आप मोबाइल नंबर 7303195210 पर फ़ोन पर K M V N A D I K A I L A S H Kailash लिखकर एसएमएस या व्हाट्सएप करेंगे तो आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। यह यात्रा कुमाऊं मंडल के Kathgodam से शुरू होगी, जो bheemtal से होते हुए पिथौरागढ़, धारूचूला, गुंजी, जोलिंगकोंग, आदि कैलाश, ओम पर्वत, नवी से वापस गुंजी से धारूचूला, डीडी हाट और फिर bheemtal के बाद Kathgodam पर ही समाप्त होगी। कुमाऊं मंडल विकास निगम ने वाहन के साथ साथ रहने खाने का भी इंतज़ाम किया है। निगम की वेबसाइट के मुताबिक यात्रा के दौरान पैंतालीस हज़ार रुपये प्रति यात्री शुल्क लिया जाएगा। यह यात्रा दो जून से शुरू है। इस तरह आप जहां एक धार्मिक यात्रा कर सकते हैं, वहीं आप Himalaya के ऊंचे ऊंचे पहाड़ों की चोटियों तक भी पहुंच सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और अपने महत्वपूर्ण कमेंट्स ज़रूर रखें। आपके द्वारा ही हमें महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त होती हैं। और हाँ, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और साथ में बेल आइकन घंटी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि हमारी हर अपलोड होने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। धन्यवाद। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।